नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश के शामली जिले के बाबरी क्षेत्र के हिरणवांडा गांव में bsf का एक जवान रहस्यमयी परिस्थितियों में मृतक पाया गया। एक हफ्ते पहले 40 वर्षीय धीरज कुमार की पत्नी की रहस्यमयी परिस्थितियों में मौत हो गई थी। उसके परिवार के सदस्यों ने आरोप लगाया कि धीरज और उसके रिश्तों ने उसे आत्महत्या करने के लिए मजबूर किया था। पुलिस के अनुसार धीरज और उसके दो रिश्तेदारों के खिलाफ 1 अप्रैल को महिला को आत्महत्या के लिए मजबूर करने का मामला थाने में दर्ज किया गया। जवान के बड़े भाई अमित शर्मा ने बताया कि उसका भाई धीरज गुरुग्राम में तैनात था और एक महीने की छुट्टी पर घर आया था। वह अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ सहारनपुर जिले के ननौता शहर में रहता था, लेकिन करीब एक हफ्ते पहले उसकी पत्नी ने जहर खा लिया था, जिससे उसकी मृत्यु हो गई। धीरज सुबह खेत में गया और बाद में बेहोश पाया गया। परिजन उसे अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। तो दोस्तों, मैं भगवान से यही दुआ करता हूं कि वीर जवान की आत्मा को भगवान अपने श्री चरणों में स्थान दे और इस दुख की घड़ी में उनके परिजनों को दुख सहन करने की क्षमता दे। जब तक सूरज चांद रहेंगे तब तक वीर बलिदानी आपका नाम रहेगा। तो दोस्तों, वीडियो को अनदेखा ना करें। देश के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वाले उन वीर बलिदानियों के लिए इस वीडियो को एक लाइक, एक शेयर और हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपसे फिर मुलाकात होगी नई किसी अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।